आज इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में, कल के क्या मूव्स हो सकते हैं निफ्टी की। उससे पहले आ, वीडियो डिस्क्लेमर ज़रूर पढ़ लीजिए, डिस्क्लेमर नहीं पढ़ा, डिस्क्लेमर पढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक और सब्सक्राइब फ्री है, क्लिक कर दीजिए, हमें भी मोटिवेशन मिलता है। शेयर भी कीजिए वीडियो को अपने जो भी ग्रुप्स हैं उनके अंदर। उसके साथ बात करें आज की, सबसे पहले कि आज हमने क्या क्या ट्रेड्स लिए। तो सबसे पहले एक हमने ये ट्रेड लिया था निफ्टी के अंदर 17,400 का सी बाई किया था, वन एट, सत्रह हज़ार चार सौ सी बाई किया था वन एटी फोर के आसपास, जिसमें हमारा स्टॉप लॉस 165 का था, 165 का हमारा स्टॉप लॉस था और Target था 205 का और 214 का। 214 का बड़ा Target था, वो उन्हीं के लिए था जो अपने कॉस्ट प्राइस पर रखेंगे और लेंगे। तो दोनों ही टारगेट्स हिट हुए। अगर आप देखोगे तो निफ्टी के दोनों ही टारगेट्स हिट होते हुए देखने को मिले। 205 भी हिट हुआ और 214 का भी Target आपको हिट होता हुआ देखने को मिला। उसके बाद हमने एक एक्सपायरी का हीरो जीरो ट्रेड लिया था, जिसमें हमने कहा था कि आप 17,400 का सी बाय कर सकते हो, पच्चीस रुपये पे चार रुपये का स्टॉप लॉस होगा, सत्रह अस्सी का Target होगा। 25 पे बाय किया, तुरंत दो मिनट बाद वो 40 हो गया, 43 हो गया। तो हमने कहा कि वहीं पर फुल बुक कर दीजिए, 15 पॉइंट मिल रहा है और सुबह आपने अच्छा बीस पच्चीस पॉइंट कमा लिया, तो टोटल 40 पॉइंट आपका होता है, तो वहीं पर आप बुक कर देते। तो मेरे ख्याल से ये एक अच्छा आज भी हमारा ट्रेड सेटअप हुआ। अगर आप भी चाहते हो कि आपके भी ऐसे प्रॉफिट्स हो, आप भी ज्वाइन होना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। पहला लिंक है, आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको शायद डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है। डिस्क्लेमर दे दूं, मैं कोई रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूं, तो जो भी मैं शेयर करूंगा सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होगा। इसमें लॉस भी हो सकता है, profit भी हो सकता है। अब बात करते हैं निफ्टी की। सबसे पहले निफ्टी की बात करें तो निफ्टी की एनालिसिस हम कर लेते हैं, और ये जो भी ट्रेड्स मैं शेयर करता हूँ वो ट्रेड्स मैं खुद भी लेता हूँ, ऐसा नहीं है कि खाली शेयर कर देता हूँ। अब बात करें निफ्टी की, निफ्टी ने आज सत्रह तीन सौ के आसपास की क्लोजिंग दी है वापस। ओवरऑल अगर हम बात करें तो बार बार निफ्टी 50 डे मूविंग एवरेज के इधर से रिजेक्शन ले रहा है। अगर आप दो दिन का कैंडल देखोगे तो निफ्टी ने दो बार 50 डे मूविंग एवरेज से रिजेक्शन लिया है। अभी अपने फिलहाल कोई सपोर्ट नहीं है निफ्टी के अंदर। 250 एक छोटा सा सपोर्ट निकल के आएगा, अगर निकल के आएगा तो वो ब्रेक हुआ तो फिर निफ्टी आपको सीधा 17,000 के आसपास वापस आता हुआ देखने को मिल सकता है। 17,100 पहले और फिर 17,000 के आसपास भी आपको निफ्टी आता हुआ देखने को मिल सकता है। कल के लिए व्यू की बात करें तो देखिए व्यू मेरा अभी भी बुलिश है। एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न भी आप इसे कह सकते हो, जैसे आपको देखना है। अगर आप 50 डे मूविंग एवरेज से रिजेक्शन देखना चाहते हो तो आपको रिजेक्शन दिख रहा है। अगर आपको एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न देखना है तो आप देख सकते हो ये एक पोल हुआ, ये हो गया फ्लैग। इसका जब ब्रेकआउट मिलेगा आपको एक अच्छा सा आपको एक ब्रेकआउट मिलता हुआ देखने को मिलेगा। अब मेरा व्यू तो पॉजिटिव ही है क्योंकि मेरा व्यू बुलिश ही रहता है, लेकिन मेरा व्यू बुलिश है, नेगेटिव भी हो जाता है, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए क्योंकि अपने 200 डे मूविंग एवरेज से बाउंस लिया है तो मुझे लगता है कि इतना अभी ये वापस 17,000 जाना थोड़ा सा रिस्क ऑफ है। लेकिन हाँ, क्योंकि ये जो रशिया यूक्रेन का टेंशन चल रहा है जिसकी वजह से कभी भी नेगेटिव न्यूज़ आ जाती है, और कल को एक आध वॉर वॉर हो जावे, एक आध बॉम्ब गिर जावे, नक्की होवे काम, तो जाके ये निफ्टी थोड़ा सेटल डाउन होगा, वरना ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके जितना नुकसान ये बॉम्ब गिरने में नहीं होगा उससे ज़्यादा नुकसान लोगों का ट्रेड के अंदर हो जाएगा, क्योंकि किधर का भी आप लो, ऊपर का लो नीचे का लो, आपका कटना निश्चित है स्टॉप लॉस। तो सिंपल सी बात है, सत्रह हज़ार मुझे नहीं लगता, लेकिन हाँ कह नहीं सकते, अगर कल को एक बॉम्ब वॉम्ब गिर गया, कुछ लड़ाई हो गई, वॉर हो गया, तो वापस सत्रह हज़ार आता हुआ देखने को मिल सकता है। और सोलह आठ सौ अब की बार, लेकिन ये याद रखिएगा, अब की बार अगर सोलह आठ सौ आता है, सत्रह हज़ार के नीचे जाता है, सोलह आठ सौ आता है, तो अब की बार सोलह आठ सौ पे रुकेगा नहीं, अब की बार जाएगा उसके नीचे भी, क्योंकि सोलह आठ सौ चार बार टेस्ट हो गया है, चार बार वहाँ से बाउंस बैक दिया है, जितनी बार बाउंस करेगा उतनी बार वीक होगा। तो अब की बार लास्ट टाइम 50-50 चांस था, अब की बार 90% चांस है कि उसको ब्रेक करेगा और फास्ट ब्रेक करेगा और उसके नीचे जाएगा। तो ये याद रखिएगा, अगर ये सत्रह हज़ार टूटता है, अभी सत्रह हज़ार के आसपास मेरा तो व्यू नहीं है जाना चाहिए, लेकिन अगर कल को कुछ हो जाता है, नेगेटिव न्यूज़ आ जाती है, अगर सत्रह हज़ार टूटता है, सोलह हज़ार <clears throat> सोलह हज़ार आठ सौ ये सपोर्ट की तरह एक्ट नहीं करने वाला। तो अगर आपसे ट्रेडिंग नहीं जमती है तो आप हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो लाइव ट्रेडिंग के लिए। लेकिन हाँ, मैं रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, तो जो भी मैं दूंगा वो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होगा। ऊपर के बाजू जब तक ये 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर सत्रह हज़ार चार सौ के ऊपर नहीं निकलता, तब तक आपको इसके अंदर उतना बुलिश नहीं हो जाना। या तो इस फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट होने दीजिए, ब्रेकआउट होगा तो आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हो, या तो इसको वापस अगर नीचे आना है तो सत्रह हज़ार तक ही एक बार आ सकता है, लेकिन पूरा न्यूज़ बेस्ड है तो कोई लेवल शेयर करने की मतलब नहीं है। बाकी अगर आप हमारे लाइव ग्रुप के अंदर हो तो आपको तो टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि उसमें तो लाइव आपको हर आधे घंटे में एक एनालिसिस मिलती रहती है, और अगर कोई अच्छा ट्रेड सेटअप मिलता है तो वो भी आपके साथ शेयर कर दिया जाता है। अगर आपको ज्वाइन होना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेंबरशिप लिंक दिख रही है, पहली लिंक है, उस पर क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हो। धन्यवाद।